तो दोस्तों फाइनली आज टोयोटा ने अपनी all new Innova HyCross को ग्लोबली रिवील कर दिया है। आज की वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे आपकी all new Innova HyCross के बारे में। आपकी नई इनोवा HyCross आपकी इनोवा का ऑल न्यू जनरेशन है, एक नए प्लेटफॉर्म के साथ ऑफर की गई है। अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा प्रीमियम इंटीरियर्स है। कार में आपको एक बड़ी पानोरामिक सनरूफ ऑफर की गई है और सबसे मेन चीज़, ये एक स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड व्हीकल होगा जो कि अपने सेगमेंट में एक बेंचमार्क क्रिएट करने के लिए आ रहा है। फ्यूल एफिशिएंसी के मामले में ये पेट्रोल गाड़ी होते हुए भी 20 प्लस के एमपीएल माइलेज देने के लिए बिल्कुल तैयार है। आज की वीडियो बहुत डिटेल रहेगी, सब कुछ बात करेंगे क्या क्या नए चेंजेस हैं। सबसे पहले बात करिए इस गाड़ी के डिज़ाइन की ओर। तो जैसे कि ये all new Innova HyCross है, तो इसका जो लुक है ये अब आपको एक एसयूवी इंस्पायर्ड मिलने वाला है, यानी कि जो इसका अब डीएनए है, जो पहले एमपीवी डीएनए था उससे चेंज होके एक एसयूवी डीएनए दिया जा रहा है, जिससे गाड़ी की बॉडी डायनेमिक्स भी चेंज हो गई है। साथ ही गाड़ी में चलने में आपको ज़्यादा फील आएगा और उसी के साथ गाड़ी का जो लुक है ज़्यादा बोल्ड हो गया है, ज़्यादा मस्कुलर हो गया है। और पुरानी इनोवा के मुकाबले नई इनोवा HyCross को जो सबसे बड़ी चीज़ अलग बना रही है वो है इसका प्लेटफॉर्म। अब टोयोटा ने अपने टीएनजीए प्लेटफॉर्म का यहाँ इस्तेमाल करा है, जो कि टीएनजीए सी प्लेटफॉर्म है। इससे इस कार में पूरा मोनोकॉक चैसी का यूज़ किया जा चुका है। अब आपको इसमें लैडर फ्रेम सेटअप नहीं दिया जाएगा जैसे अभी आपको पुरानी इनोवा में देखने को मिलता है। और नई इनोवा HyCross के मोनोकॉक चैसी की मदद से यहाँ पर वेट रिडक्शन भी पॉसिबल हुआ है। एक जो बहुत मेन पॉइंट यहाँ पर नोटिस करने वाला है कि जो आपकी नई इनोवा HyCross है ये अब आपको केवल फ्रंट व्हील ड्राइव सेटअप के साथ दी जाएगी। इसमें आपको रियर व्हील ड्राइव का सेटअप नहीं मिलेगा जैसे कि अभी आपको पुरानी इनोवा देती है। जो सबसे मेन फीचर इसमें आने वाले हैं वो है इसके बड़े पानोरामिक सनरूफ, जो कि सेगमेंट का सबसे ज़्यादा मच अवेटेड फीचर है और आज तक कंपनियां ऑफर नहीं करती थी, लेकिन अब टोयोटा ने शुरुआत कर दी है तो हर कंपनी देने लग जाएगी। उसी के साथ टोयोटा ने जो सबसे बढ़िया काम करा है वो है यहाँ पर रूफ एसी वेंट आपको दिए है, जो कि बिल्कुल यूनिक से है। इस गाड़ी में स्पेस की कोई कमी नहीं होने वाली है, क्योंकि जो यहाँ पर टीएनजीए प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया गया है इससे इसमें स्पेस के मामले में पुरानी इनोवा से भी ज़्यादा मिलने वाला है, क्योंकि ये पुरानी इनोवा से ज़्यादा बड़ी है, ज़्यादा लंबा व्हील बेस है, ज़्यादा चौड़ी है। हाइट के मामले में दोनों गाड़ियां सेम होंगी, लेकिन चौड़ाई और लंबाई बढ़ चुकी है आपकी HyCross की। उसी के साथ इसमें जो आपको अडास के फंक्शन मिलते हैं वो भी ज़्यादा सेफ बनाएंगे इसे। जो नया टीएनजीए प्लेटफॉर्म है ये ऑलरेडी 5 स्टार प्लेटफॉर्म है। इंडिया में देखिए क्या कुछ चेंजेस के साथ आता है, लेकिन ज़्यादा कुछ कमी इसमें नहीं मिलेगी। अब आप एक चीज़ और नोटिस करेंगे, जो नए नए फीचर है ना, जैसे आपको उसमें रियर का जो डोर है ये आपको फुली पावर्ड मिलने वाला है और वॉइस कमांड की मदद से आप इसको ऑन कर सकते हैं, यानी कि अगर आप इससे कहेंगे hey Toyota open the power tailgate, ये ओपन कर देगी आपके लिए। बाकी गाड़ी के साइड की प्रोफाइल को देखिए, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लुक दिया गया है। और जैसे मैंने आपसे कहा कि जो आपको एसयूवी इंस्पायर्ड यहाँ पर डीएनए मिलता है बहुत सही मिलता है। और साथ ही जैसे आपने देखा कि पानोरामिक व्यू मिल जाएगा जो कि 360 डिग्री कैमरा का यूज़ है।
दस इंच की आपको फ्रंट में डिस्प्ले मिलेगी। जो रियर पैसेंजर है सेकंड रो में भी आपको दो दो स्क्रीन मिल जाएंगी दस दस इंचेस की, जो कि बहुत सा एंटरटेनमेंट यहाँ पर आपको देने वाली है। जो सबसे मेन बात होगी वो है इसके इंजन की और जो पावर ट्रेन यहाँ पर टोयोटा आपको ऑफर कर रही है। इससे पहले हमने ग्रैंड विटारा और अर्बन क्रूजर हाईराइडर के अंदर देखा कि वहाँ पर आपको वन पॉइंट फाइव लीटर का एम फिफ्टीन इंजन दिया था, जो कि स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड की तरह काम कर रहा था। लेकिन अब यहाँ पर गाड़ी का साइज बड़ा है तो बड़ा पावर ट्रेन आपको दी गई है। यहाँ पर आपको दो लीटर का इंजन मिलेगा, दो हज़ार सीसी का इंजन है जो कि फोर सिलेंडर लेआउट के साथ है, और जो कोरोला में आपको बाहर इंटरनेशनली मिलता है हाइब्रिड सिस्टम, वही चीज़ है। इस इंजन का कोड नेम है एम ट्वेंटी, जो कि एक फोर सिलेंडर का नॉन टर्बो इंजन है और ये काम करता है एटकिंसन साइकिल के ऊपर, यानी कि इसको डिजाइन ही किया गया है माइलेज देने के लिए। और जैसे टोयोटा भी क्लेम करने लगेगी ये ट्वेंटी प्लस के एम पी एल का माइलेज गाड़ी दे रही है, जो कि बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ सत्तासी सीसी का इसका पूरा डिस्प्लेसमेंट है, one nine eight seven CC का इंजन है। अगर बात की जाए इसके पूरे ओवरऑल लेआउट की, तो ये आपको एक पैरेलल हाइब्रिड सिस्टम देने वाला है, जैसे कि हमने विटारा और हाईराइडर के अंदर देखा है। जो सबसे मेन बात है कि टोयोटा का ये भी प्लान है कि इसको एक नॉन हाइब्रिड सेटअप की तरह भी इंडिया में लॉन्च किया जाए, यानी कि एक वेरिएंट रहेंगे जिसमें आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड का ऑप्शन मिले, जिसकी टोटल पावर होगी एक तरीके से 185 bhp के आसपास। और अगर आप सिंपल पेट्रोल इंजन की बात करें, जो कि दो लीटर का पेट्रोल इंजन है, ये 152 हॉर्स पावर दे सकता है और 187 एनएम का टॉर्क दे सकता है। लेकिन अगर आप इसमें स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड भी ले लेंगे तो मैंने कहा कि 185 प्लस बीएचपी देने लगेगा। प्रिसाइजली देखेंगे तो 186 एचपी की पावर ये हाइब्रिड सिस्टम के साथ देगा, जो कि बहुत सही वाली ड्राइवेबिलिटी आपको देने वाली है। और ट्रांसमिशन की बात की जाए तो आपको इसमें सीवीटी का ऑप्शन दिया जाएगा, मैनुअल का ऑप्शन कोई भी नहीं होगा, सिर्फ आपको उसमें ई सीवीटी मिलेगा जो कि स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वाले को मिला जाएगा। और अगर आप इसमें सिंपल नॉन हाइब्रिड ऑप्शन अगर इंडिया में आता है तो यहाँ पर आपको नॉर्मल सीवीटी मिलेगा। और साथ ही जो अभी आपके पास इनोवा है, जिसको मैं पुरानी इनोवा कह रहा हूँ, उसमें भी आपको 2.7 लीटर का पेट्रोल इंजन दिया जाता है, साथ ही 2.4 लीटर का टर्बो डीजल इंजन दिया जाता है। लेकिन वहां पर जो डीजल की बुकिंग है अभी रोकी गई है, क्योंकि उनकी डिमांड को फुलफिल करने के लिए टोयोटा थोड़ा टाइम चाहती है। अगले साल जनवरी 2023 तक उसकी बुकिंग दोबारा स्टार्ट की जाएगी। टोयोटा ने ऑफिशियली बताया कि वो डीजल इंजन को डिसकंटिन्यू नहीं करने वाले हैं, क्योंकि वो बहुत अच्छा सेल्स फिगर उन्हें देते हैं। अभी अगर आप देखेंगे तो पिछले महीने तीन हज़ार यूनिट उनने बेची है, और अगर आप बात करेंगे जुलाई की या फिर जून की, तब वो छः हज़ार यूनिट पर मंथ बेच रहे थे। यानी कि डीजल के चले जाने से उनकी लगभग सेल्स आधी हो गई इनोवा की पूरी लाइनअप में, क्योंकि इनोवा की जो मेन मार्केट है वो डीजल में ही है। और अगर आप पावर की भी बात करेंगे तो पेट्रोल इंजन जो 2.7 लीटर का है वो आपको 164 एचपी देता है, 245 एनएम का टॉर्क है, जो कि अब ज़्यादा मिलने वाला हाइब्रिड के साथ। भले ही डिस्प्लेसमेंट कम है आपके हाइब्रिड इंजन का, लेकिन हाइब्रिड में 185 एचपी है। पेट्रोल अगर आप 2.7 देखेंगे तो 164 ही एचपी है, जो कि नॉन टर्बो है दोनों गाड़ियों में। लेकिन हाइब्रिड इंजन है जहां पर इलेक्ट्रिक मोटर भी इंजन के साथ पावर देगी तो बहुत डिफरेंस आता है। बाकी बात की जाए डीजल की, तो डीजल आपको 2.4 लीटर का मिलता है, 143 HP, 343 NM का टॉर्क है। डीजल गाड़ी के साथ इनोवा आपको 15 के एमपीएल का माइलेज क्लेम करती है। वहीं पेट्रोल जो अभी 2.7 है वो केवल 11 के एमपीएल का माइलेज देती है। दोनों में ही आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल का ऑप्शन दिया जाता है। लेकिन अब स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड के आने से यहाँ पर माइलेज वाला जो फिगर रहता है कि इनोवा से माइलेज आपको ज़्यादा नहीं मिल पाएगा, वो भी चला जाएगा। और नई इनोवा हाईक्रॉस अपने स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड सेटअप के साथ बहुत ईजिली 15 प्लस का माइलेज यहाँ पर आपको ऑफर कर सकती है और 20 प्लस का माइलेज भी आप इसमें ले पाएंगे अगर आप इसे हाईवे में ड्राइव करते हैं। और अगर आप बात करते हैं टोयोटा इनोवा हाईक्रॉस के सेफ्टी की, तो यहाँ पर टोयोटा ने ग्लोबल रिवील में हमें दिखाया है कि इन्हें सेफ्टी में बहुत सही काम करा है। पहले तो पूरे प्लेटफॉर्म को इन्हें अपडेट कर दिया जो कि पहले से बहुत ज़्यादा सेफ था। यहाँ पर टीकेएनजीए प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल हो चुका है जो कि इंटरनेशनली इनकी सारी गाड़ियों में मिलता है। उसी के साथ यहाँ पर आपको अडास भी ऑफर किया जा सकता है जो कि इंटरनेशनली इन्हें दिखाया है कि अपना रडार बेस अडास को इन्हें दिखाया है, जिससे गाड़ी में ऑटोनोमस ड्राइविंग के कुछ मेन फंक्शंस यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएंगे, जिससे गाड़ी की सेफ्टी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। जो सबसे मेन फंक्शन यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा वो होगा एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल, जिससे कि जो लोग हाईवे में इस गाड़ी को चलाएंगे उनके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। साथ ही आपको उसमें लेन असिस्ट मिल जाएगा, लेन वार्निंग्स मिल जाएंगी और जो सबसे मेन फंक्शन जो इंडिया में चाहिए ये है इमरजेंसी ब्रेकिंग, यानी कि अगर आपकी गाड़ी के सामने कोई आता है और इसका रडार उसको डिटेक्ट करता है तो गाड़ी ऑटोमेटिकली ब्रेक लगा सकती है। लेकिन देखना है कि टोयोटा इंडिया किस कॉन्फ़िगरेशन के साथ इसे इंडिया में लाता है। लेकिन ओवरऑल पैकेज को देख के यही लग रहा है कि टोयोटा ने इस बार फीचर के मामले में कोई कमी नहीं रखी है। जैसे कि देखा आपने, बड़ी पानोरामिक सनरूफ है, गाड़ी का डिजाइन बहुत शानदार है, स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड सेटअप दिया गया है, उसी के साथ आपको वेंटिलेटेड सीट्स का फंक्शन मिल जाएगा। और जो सबसे मेन चीज, एक तरीके से जो पूरा साइज है ना गाड़ी का वो भी बढ़ाया गया है, जिससे गाड़ी की एक प्रीमियम अपील वो भी बढ़ती है। बाकी अडास के फंक्शन आपने देखे किस तरीके से काम करेंगे इंडिया में, वो बाद में देखेंगे, लेकिन अभी काफ़ी ज़्यादा प्रॉमिसिंग यहाँ पर ये लग रहा है। उसी के साथ गाड़ी का जो अपना ओवरऑल मैं कहूँगा प्राइस फैक्टर है, ये आपकी जो नॉर्मल इनोवा अभी बिक रही है इससे ऊपर प्लेस की जाएगी, क्योंकि पुरानी इनोवा को तो डिसकंटिन्यू नहीं किया जा रहा है। तो इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस रहने वाली है 22 लाख से लेके 28 लाख के रेंज में रहेगी। अब देखते हैं टोयोटा किस तरीके की प्राइसिंग लाता है। ये भी हो सकता है कि ये 25 लाख की स्टार्टिंग प्राइस को क्रॉस करे और लगभग जाए 32 लाख तक, लेकिन फिर भी बहुत प्रॉमिसिंग डील होगी। और जिस हिसाब से एक प्रॉमिसिंग इंजन के साथ आपको प्लेटफॉर्म दिया जा रहा है, बहुत सही डील बनाएगा इसको। अब जैसे यहाँ पर टोयोटा भी कह रही है कि हमने अपनी नई हाई क्रॉस में एक तरीके से परफॉर्मेंस को 25% बढ़ाया हुआ है, उसके साथ 50% इसका जो फ्यूल इकोनॉमी है उसको बढ़ा दिया है और जो इसका इमिशन फिगर है उसको 50% कम कर दिया है। यानी कि गाड़ी एक तरीके से 10 साल तक फ्यूचर प्रूफ हो चुकी है। अगर आप आज इनोवा लेते हैं तो 5 साल तक कोई अपडेट नहीं आने वाला है हाई क्रॉस के अंदर। और एक तरीके से देखिए ना, जो इसकी अपनी प्रेजेंस है बहुत सही, बहुत प्रीमियम है। 18 इंचेस के अलॉय भी इसमें ऑफर किए गए जो कि थोड़ा सा फॉर्चुनर से इंस्पायर लगते हैं और बहुत सही लगते हैं। गाड़ी की एक बार डायमेंशन को देखेंगे तो इसकी ओवरऑल लेंथ है Four seven double five millimetre, जो कि पुरानी इनोवा जिसकी लेंथ थी four seven three five millimetre, बीस मिलीमीटर बढ़ा दी गई है। उसके साथ गाड़ी की चौड़ाई है one eight five zero millimetre, जो कि पुरानी इनोवा की one eight three zero millimetre से बीस मिलीमीटर ज़्यादा हो चुकी है। गाड़ी की हाइट को बिल्कुल चेंज नहीं किया गया है, भले ही इसमें बड़े अलॉय आ चुके हैं, लेकिन सस्पेंशन की ट्यूनिंग और जो वो लैडर फ्रेम थी उससे अपना मोनोकॉक चैसी में शिफ्ट होने से थोड़ा जो शिफ्टिंग है वो उसने अपने आप को संभाल लिया है। One eight seven nine millimetre इसकी ओवरऑल हाइट आती है। गाड़ी का जो व्हील बेस है यहाँ पर बहुत बढ़िया इंप्रूवमेंट हुआ है। यहाँ पर आपको नई इनोवा में two eight five zero millimetre का अपना व्हील बेस ऑफर किया गया, जो कि पुरानी इनोवा two seven five zero millimetre से सौ मिलीमीटर ज़्यादा है। लगभग चार इंच ज़्यादा बड़ा व्हील बेस होगा, जिससे कैबिन में अच्छा स्पेस मिल चुका है। ये सब पॉसिबल हो पाया कि इसका जो ओवरहैंग है, जैसे आपकी पुरानी इनोवा एक तरीके से वैन की तरह दिखती है, तो वो चीज़ यहाँ पर नहीं है। आगे से बहुत चौड़ी लग रही है, ज़्यादा बड़ा बॉनेट लग रहा है, साथ ही गाड़ी की चौड़ाई बहुत सही है, लंबाई भी अच्छी हो गई, तो गाड़ी का अपना एक जो अपील है बढ़ चुका है। बाकी जो सारा फ्लोटिंग इंफोटेनमेंट सिस्टम है वो बहुत बढ़िया चार्म ऐड कर रहा है। सॉफ्ट टच मटेरियल बहुत जगह इस्तेमाल किया गया है। बाकी उसी के साथ जो पानोरामिक सनरूफ में मैंने आपको बताया कि एसी वेंटो का इस्तेमाल किया है, वो थोड़ा सा अच्छा इनोवेटिव यहाँ पे यूज़ किया गया है। और एक तरीके से जैसे किया कार्निवल है वो भी एक अपडेट के साथ आने वाली है, तो उसको भी एक तरीके से कंपीट यहाँ पर करने की कोशिश कर रहे हैं। अब यूँ तो किया कार्निवल इससे थोड़े ऊपर सेगमेंट की गाड़ी है, फिर भी फंक्शन देखेंगे लगभग सेम है। कैप्टन सीट्स आपको दे ही रहे हैं, उसके साथ आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल रिक्लाइनेबल सीट्स मिलने वाली है, जो कि थोड़ा चार्म ऐड करती है इसमें। उसके साथ आपको फुटरेस्ट इसमें दिए गए, वो भी इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है, सही से फंक्शन लगने वाले हैं। और साथ ही जो है फीचर जैसे पावर टेलगेट है, उससे मतलब थोड़ा तो ऐड होगा वैल्यू एडिशन। और जो कस्टमर अब X U V seven double O या फिर एक तरीके से स्कॉर्पियो एन को ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मानने लग गए थे, वो दोबारा से इनोवा हाई क्रॉस की ओर शिफ्ट होने की सोचेंगे। होने को गाड़ी उनसे बहुत ज़्यादा महंगी होने वाली है, तो बात श्योर है, क्योंकि अभी भी अगर आप देखेंगे आपके पास जो वेरिएंट अवेलेबल है इनोवा में, जैसे जी एक्स आपको मिलता है, वी एक्स और जेड एक्स मिलता है। यहाँ पर आप देखेंगे जो स्टार्टिंग प्राइस अभी जी एक्स में पेट्रोल लेना जाएंगे तो अट्ठारह लाख रुपए एक शोरूम पड़ती है और करीब इक्कीस लाख रुपए ऑन रोड में आपको बेस मॉडल जी एक्स जो कि हम कस्टमर्स के लिए अवेलेबल है। और अगर आप टॉप एंड मॉडल पेट्रोल में देखेंगे तो सत्ताईस लाख रुपए ऑन रोड आपको कॉस्ट कर रही है। और टोयोटा के लिए ये एक तरीके से बहुत बड़ा इवोल्यूशन कहा जाएगा कि उन्होंने अपनी इनोवा जैसी ब्रांड को एक नए रूप में लाए हैं, एक नया डीएनए इसको दे दिया है, एक एसयूवी डीएनए यहाँ पर आ रहा है। एमपीवी डीएनए को एक थोड़ा पीछे छोड़ चुकी है, एसयूवी की ओर शिफ्ट हो रही है। गाड़ी थोड़ा स्पोर्टी भी हो जाएगी, चलने में भी ज़्यादा आरामदायक होगा। पावर स्टीयरिंग की बात की जाए तो टोयोटा कह रहा है कि हमने पावर स्टीयरिंग को भी ज़्यादा लाइट कर दिया है। देखेंगे कितना ज़्यादा लाइट है, क्योंकि अभी वाली इनोवा में थोड़ा सा हैवी स्टीयरिंग रहता है और काफ़ी कस्टमर्स कंप्लेन भी करते हैं, तो पावर स्टीयरिंग अच्छा यहाँ पर लाइट किया है, ऐसा ये प्रॉमिस कर रहे हैं। और आज के लॉन्च में टोयोटा ने यह भी थोड़ा बताया कि इनने इनोवा हाईक्रॉस को एक इनोवेटिव मल्टीपर्पस क्रॉसओवर कहा है, जिससे कि पता चल रहा है कि अब ये एक वैन वाली कैटेगरी से हट चुकी है और थोड़ा सा प्रीमियम हो चुकी है। साथ ही जो आपको ई सी वी टी मिलने वाला है, जो कि आपको स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड वेरिएंट में मिलेगा, वो भी कैसे काम करेगा इंडिया में बाद में समझाऊंगा। बाकी इसकी फंक्शनिंग बिल्कुल सिमिलर रहेगी जैसे आपने विटारा या फिर एक तरीके से अर्बन क्रूजर हाईराइडर के अंदर देखा है कि किस तरीके से वर्किंग करता है। इसमें आपको ई वी मोड भी मिलेगा, इसकी बैटरी को भी प्लेस किया जाएगा अलग से, जो कि लिथियम आयन बैटरी होगी, उसमें कितना चार्ज है उसके अकॉर्डिंग गाड़ी पाँच से लेकर दस किलोमीटर या फिर दो किलोमीटर जितनी उसकी कैपेसिटी इंडिया में देंगे उसके अकॉर्डिंगली गाड़ी बिना इंजन स्टार्ट करे भी सिर्फ बैटरी के दम पे चल पाएगी। इंडिया में कैसे वर्क करेगा आगे देखते रिव्यूज़ की ओर। लेकिन जो सारे डायनेमिक रडार क्रूज कंट्रोल है, इसकी फंक्शनिंग कैसी है, किस तरीके से प्रैक्टिकल बनेगा इंडिया के लिए और क्या टोयोटा इस फीचर को इंडिया में लाएगी भी, वो देखते हैं। बाकी जो लोग इस बात से परेशान थे कि टोयोटा अपना डीजल इंजन को डिसकंटिन्यू कर देगी, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। डीजल इंजन आपको मिलता रहेगा, लेकिन अभी टोयोटा इसलिए रुकी हुई है, बुकिंग्स नहीं ले रही है, क्योंकि अभी पहले से ही इतना ज़्यादा बैकलॉग है टोयोटा के पास कि वो पुरानी डिलीवरी ही नहीं पूरी कर पा रही है। तो जनवरी 2023 तक आपको बुकिंग स्टार्ट होते हुए दिखेगी। उसी के साथ ये गाड़ी भी इंडिया में लॉन्च हो जाएगी, तो आपके पास बढ़िया ऑप्शन रहेगा। आप डीजल अगर ना भी लेना चाहते हैं तो आपके पास एक स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड लेने का ऑप्शन रहेगा, जो कि लगभग सिमिलर प्राइसिंग में रहेगा, ज़्यादा डिफरेंसेस यहाँ पर नहीं होंगे। लेकिन यहाँ पर एक और कंपटीशन है जो कि महिंद्रा की तरफ से ऑफर किया गया है और एक सेगमेंट नीचे है X U V seven double O, जिसमें महिंद्रा ने आपको 2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन ऑफर कराया है, जो कि पूरी 200 एचपी बनाती है, 185 नहीं पूरी 200 एचपी बनाती है। तो यहाँ पर भी देखना होगा कि कैसे कस्टमर अपना एक चॉइस यहाँ पर बनाते हैं। अब सिंपल सी बात है, जिसे परफॉर्मेंस चाहिए वो जा सकता है X U V seven double O की ओर, लेकिन ये गाड़ी आपको परफॉर्मेंस के साथ फ्यूल इकोनॉमी भी अच्छी दे देगी, तो इसका प्लस पॉइंट उससे कई ज़्यादा आगे होगा। जैसे पेट्रोल भी महंगा होते जा रहा है तो लोग ज़रूर इसको कंसिडर करेंगे। लेकिन बात वही है कि टोयोटा इसकी प्राइसिंग कितनी रखेगी। लगभग अगर ये 25 लाख के रेंज में स्टार्ट करते हुए दिखेंगे तो बहुत अच्छी मार्केट इसे मिल सकती है। और उसी के साथ इसका फाइनल लॉन्च आपको अगले साल स्टार्टिंग में होते हुए दिखेगा। जनवरी 2023 के स्टार्टिंग में ये आपको लॉन्च होते हुए दिखेगी। साथ ही इसमें आपको ऑल फोर व्हील में डिस्क ब्रेक भी दिए गए हैं, जो कि थोड़ी और ज़्यादा ब्रेकिंग परफॉर्मेंस इसको देंगे, जो कि पुरानी इनोवा में थोड़ी कॉम्प्रोमाइज़ थी। और उसी के साथ जो इंजन है, बिल्कुल डाउट मत कीजिए, बहुत सा इंजन है। एक तो ये अपने टोयोटा की डायनेमिक फोर्स इंजन सीरीज से लिया गया है और एक तरीके से टेक्निकली एडवांस है इंजन। आपको इसमें टोयोटा का एक तरीके से हाई स्पीड की कंबशन टेक्नोलॉजी मिलती है, जिससे ज़्यादा मैं कहूँगा एफिशिएंटली बर्न होता है फ्यूल और एयर का मिक्सचर। उसी के साथ वेरिएबल कंट्रोल सिस्टम मिलता है, जो कि इंडिया में बिल्कुल कॉमन है, कोई नई चीज़ नहीं है। साथ ही इसमें जो एनर्जी लॉसेस है उसे भी कम किया गया है, जो कि नॉर्मल सी बात है। लेकिन जो इसको मेन बनाता है वो है इसका स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड का सिस्टम। इंडिया में आने देते हैं, एक तरीके से एक्सपीरियंस करेंगे। लेकिन अच्छी बात यह हो रही है कि टोयोटा भी अब आपको फीचर से भरी हुई गाड़ियाँ देने लग गया है, जिसमें आपको ऐसा नहीं कहना पड़ेगा टोयोटा ने कुछ फीचर्स को मिस आउट किया है। एक और चीज़, आपको इसमें इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक भी मिलता है, जिसमें आपको इलेक्ट्रिक होल्ड का फंक्शन भी मिलेगा, जैसे कि मैंने लास्ट टाइम आपको टाटा सफारी के अंदर दिखाया था। तो फाइनली इनोवा हाईक्रॉस में भी हमें वो सब कुछ मिलने जा रहा है जो कि हम चाहते हैं आज 2022 या फिर 2023 में। अब देखना है कि ये इंडिया में किस तरीके से परफॉर्म करेगी और किस प्राइसिंग के साथ इसे इंडिया में लाया जाएगा। अगर आप चैनल के साथ अभी तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और बताइए कि आपको नई इनोवा हाईक्रॉस कैसी लगी, डिज़ाइन कितना पसंद आया। बाकी हम अपने रिव्यूज़ में आपको बताएंगे कि इसकी फुल एलईडी सेटअप किस तरीके से काम करेंगे, जो 18 इंच के अलॉय है वो कितना कंफर्ट आपको देंगे, बाकी जो पूरा प्लेटफॉर्म चेंज हुआ है ये किस तरीके से काम करेगा, और साथ ही जो आपको अब इसमें फ्रंट व्हील ड्राइव सेटअप दिया गया है वो कैसे आपका एक प्रीमियम एक्सपीरियंस को बढ़ाने वाला है। गाड़ी में वाइब्रेशन कम होंगी, मेंटेनेंस कम हो जाएगा, फ्यूल इकोनॉमी तो बढ़ी रही है, सब कुछ बढ़िया ही हो रहा है। देखेंगे क्या प्रोडक्ट आने वाला है एट द लास्ट. और आप कमेंट्स में कमेंट करके बताइए कि आपको इसका नया डिजाइन लुक कैसा लगा, फ्रंट का प्रोफाइल कैसी लगी, बम्पर कैसा लगा, लाइटिंग की पोजीशन कैसी लगी और उसी के साथ गाड़ी किस तरीके से आपको दिख रही है। अगर आप इसको बुक कराना चाहते हैं तो 25 तारीख से इसकी बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर 2022। मिलते हैं ऐसी और नई वीडियोस के साथ। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, गुड बाय।